नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VASTU GURU में। दोस्तों, आज मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग घर में पौधा ज़रूर लगाते होंगे और घर में पौधा लगाने से घर नहीं सुंदर दिखता है खाली, बल्कि घर का वातावरण भी अच्छा रहता है, जिसकी वजह से आजकल गांव के रहने वाले लोग और शहर के रहने वाले लोग अपने बालकनी और गार्डन में तरह-तरह के पौधे लगाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जिन्हें अपने घर पे लगाने से मना किया गया है। Vastu Shastra के अनुसार अगर आपके घर में वह पौधा लगा है तो आपके घर में धन की कमी होने लगेगी और लोग बीमार पड़ने लगते हैं। लेकिन जानकारी के अभाव में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उस पौधे को अपने घर में लगा लेते हैं, जिससे घर में नकारात्मकता बढ़ती है, जिसका असर घर के रहने वाले सदस्यों के सेहत पर पड़ता है और उनके धन धान्य पर पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा, भूल कर भी यह तीन पौधे आपको घर पर नहीं लगाना है। अगर आपने लगवा ही लिया है तो तुरंत ही काट देना या उखड़वा के फेंक देना है। Vastu Shastra के अनुसार यह बताया गया है कि बेर का पौधा घर पर नहीं लगाना चाहिए। बेर का फल खाने में भले ही स्वादिष्ट होता है, लेकिन यह घर पर नहीं लगाना चाहिए। अगर आपने यह पेड़ लगा लिया है तो यह किसी मुसीबत को दावत देने से कम नहीं है। यह आपके घर में रहने वाले लोगों के बीच में नकारात्मकता फैला देते हैं और उलझने बढ़ा देती है और घर में सीधा धन पर इसका असर पड़ता है। दूसरा है, सूखे, टूटे या मुरझाए पौधे को भी अपने घर पर नहीं लगाना चाहिए। अगर आपने लगा लिया है तो भूल कर भी इसे घर पर न रखें, इसे उखाड़ कर फेंक दे, क्योंकि जैसे कि हम लोग देखते हैं कि टूटे हुए घड़ी को या बंद घड़ी को घर पर नहीं रखा जाता है, क्योंकि बंद घड़ी को घर पर रखने से उसका समय बढ़ उल्टा चलने लगता है और घर में नकारात्मकता बढ़ जाती है। सीधा इसका असर हमारे धन पर पड़ता है, हमारे विचार पर पड़ता है। ठीक उसी प्रकार Vastu Shastra के अनुसार अगर सूखे पेड़ हम लोग अपने घर पर रखते हैं तो उसका असर हमारे धन पर पड़ता है और हमारे विचारों पर पड़ता है। तीसरा, कुछ ऐसे फलदार पौधे होते हैं जिन्हें घर पर लगाने के लिए मना किया गया है। हालांकि ऐसे पौधे बहुत ही कम होते हैं। कटहल को भूल कर भी अपने घर पर नहीं लगाना चाहिए। इसे लगाने से हमारे घर में नकारात्मकता आती है। इसका असर सीधा धन पर पड़ता है। यह हमारे धन को कम करने लगती है और यह महिलाओं को सबसे ज़्यादा परेशान करती है। यह महिला को बीमार करने लगती है। तो दोस्तों, ये तीन पौधे भूल कर भी नहीं लगानी है और अगर लगवा लिया है तो काट करके फेंक देना है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।